उसके बाद वमन विरेचन के बाद देखते हैं हम लोग बस्ती कल्पना। वमन विरेचन में वमन कराने के बाद सात दिन तक संसर्जन क्रम कराया जाता है। फिर आठवें दिन रोगी की प्रकृति तथा बल को सात्म्य के अनुसार भोजन कराया जाता है। फिर नवे दिन उसे घृत पिलाया जाता है। इसके बाद फिर उसे विरेचन द्रव्य को पिलाकर विरेचन कराया जाता है। यदि विरेचन के बाद बस्ती देनी हो, अनुवासन बस्ती देनी हो, तो फिर उसी तरह संसर्जन क्रम चलाया जाता है। फिर आठवें दिन रोगी की प्रकृति के अनुसार भोजन कराकर नवे दिन अनुवासन बस्ती या घृतपान कराया जाता है। फिर उसके बाद बस्ती देनी हो तो जब व्यक्ति अधिक भूखा ना हो, शरीर में तेल की मालिश किया हो, तब उसे निरूह बस्ती दे। मतलब ये कि व्यक्ति ने घृतपान किया हो या अनुवासन बस्ती हो, मतलब कि उसने स्नेह का प्रयोग किया हो, ठीक। उसके बाद व्यक्ति अधिक भूखा ना हो। अधिक भूखा ना हो से क्या तात्पर्य है? यदि भूख लगने पर निरूह बस्ती का प्रयोग किया जाता है तो उसके अतियोग होने का भय होता है या वमन होने का भय रहता है, इसीलिए उसको अधिक भूखा नहीं रखते हैं और शरीर में तेल से मालिश करते हैं। उसके बाद उसे निरूह बस्ती देते हैं। बस्ती के बाद जब बस्ती गुदा से बाहर निकल जाती है, जब उसके <clears throat> शुद्धि हो जाती है, बस्ती के बाद जब शरीर की शुद्धि हो जाती है, तो उसे जांगल पशु पक्षियों के मांस रस के साथ भोजन या दोष बल के अनुकूल आहार देना चाहिए। यहाँ पे संसर्जन क्रम क्यों नहीं लिखा हुआ है? वमन के बाद संसर्जन क्रम बताया गया है, विरेचन के बाद संसर्जन क्रम बताया गया है, पर यहाँ पे क्यों नहीं बताया गया? तो यहाँ पे इस वजह से नहीं बताया गया है कि बस्ती प्रयोग से जो जठराग्नि है वो मंद नहीं होती, इसलिए पेय आदि संसर्जन क्रम नहीं बताया गया है, बल्कि जांगल पशु पक्षियों के मांसरस को खाने को बताया गया है। पेय आदि की अपेक्षा जो मांसरस है वो भारी होता है, पर अग्नि के अधिक मंद हो न होने के कारण, मतलब कि जठराग्नि पे तो कोई असर होता नहीं है, तो जब वो मंद नहीं है तो वो इन मांसरसों को पचा लेता है और व्यक्ति में बल प्रदान, व्यक्ति को बल प्रदान करता है। अनुवासन करने के योग्य पुरुष, अगर अनुवासन करने के योग्य पुरुष है और अत्यधिक भोजन नहीं किया है और उसका बल भी अधिक है, उत्तम बल का है, तो उसी रात उसे अनुवासन बस्ती दे सकते हैं, या फिर बल नहीं है उसके पास तो उसके अगले दिन उसे अनुवासन बस्ती दे सकते हैं। फिर देखते हैं अनुवासन बस्ती का प्रयोग काल। अनुवासन बस्ती का प्रयोग काल शीतकाल में, शीतकाल मतलब कि शिशिर वसंत हेमंत में दिन में देना चाहिए और शरद ग्रीष्म और वर्षा में रात्रि में देना चाहिए। दोषों के अनुसार बस्ती की संख्या, मतलब कौन से दोष के अनुसार कितनी बस्ती की संख्या हो सकती है। अगर वात की अधिकता है तो एक और तीन, पित्त की अधिकता है तो पाँच सात और कफ की अधिकता है तो नौ से ग्यारह बस्ती की संख्या दी गई है। इसको हमेशा विषम संख्या में ही देना चाहिए। अब देखते हैं मतलब कि जो आ, हमने निरू निरूह बस्ती दे दी, फिर उसके बाद आ, जो अनुवासन तथा निरूह का क्रम है वो किस प्रकार है, इसके बारे में देखते हैं कि जब अनुवासन बस्ती में प्रयुक्त स्नेह गुदा से बाहर निकल जाता है, हमने निरूह कराया, उसके बाद निरूह बस्ती दी, उसके बाद यदि व्यक्ति में बल है तो हमने रात्रि में ही अनुवासन बस्ती दी या फिर दूसरे दिन बस्ती दी, उसके बाद फिर दूसरे दिन रात भर रखकर दूसरे दिन प्रातःकाल दिन में और शाम काल में फिर उसे भोजन खिलाते हैं।
इसके बाद दूसरे दिन अथवा तीसरे दिन अथवा पाँचवें दिन, मतलब दो तीन पाँच दिन उसे अनुवासन बस्ती देते हैं। मतलब निरूह बस्ती देने के तीन दिन पर या पाँच दिन में अनुवासन बस्ती देते हैं। अनुवासन बस्ती जिस दिन प्रयोग किया जाता है उसमें जब प्रयुक्त स्नेह बाहर निकल जाता है तो उस दिन रोगी को कुछ नहीं खिलाया जाता है। दूसरे दिन प्रातः और शाम का, मतलब दूसरे दिन उसे भोजन कराया जाता है। और उसके बाद भी यदि वायु अधिक प्रबल हो, मतलब कि ये तीन तीन और पाँच दिन पे क्यों कराने को बोला इसके बारे में, तो यदि वायु अधिक बढ़ी हुई हो, ठीक है, तो तीसरे दिन और यदि कफ पित्त बढ़ा हुआ हो तो पाँचवें दिन अनुवासन बस्ती देनी चाहिए। तो इसका यही मतलब कि दूसरे, तीसरे और पाँचवें दिन अनुवासन बस्ती देने का यही तात्पर्य, मतलब क्यों देनी चाहिए इसके बारे में बताया गया। एक बात और आती है यहाँ पे कंफ्यूज करने वाली कि वमन विरेचन जो है ये सात दिन बाद ही अनुवासन बस्ती या निरूह बस्ती का जो क्रम है ये क्यों किया जाता है। जो बस्ती क्रम है ये वमन विरेचन के सात दिन बाद फिर दो दिन का जो स्टार्ट होता है, आठवें दिन उसे स्नेहपान या अनुवासन बस्ती दी जाती है, फिर उसे नौवें दिन ही निरूह बस्ती क्यों दी जाती है। तो ऐसा इसलिए कि जो विरेचन है, ठीक है, उस उसको जब वेग कराएंगे तो जो मल है वो शरीर से बाहर हो जाता है, स्रोतस जो है वो खाली हो जाते हैं। यदि उसके बाद तुरंत हमने उसे निरूह बस्ती दी तो निरूह बस्ती भी जो है वो मल निकालने में समर्थ नहीं होगी, क्योंकि वहाँ पे जो मल है, जो दोष है वो है ही नहीं। तो उससे क्या होगा कि जो शरीर है वो नष्ट हो जाएगा। विरेचन से प्रथम शरीर शून्य अर्थात रिक्त हुआ रहता है। निरूह के प्रयोग से शरीर शीघ्र ही नष्ट हो जाता है। इसी प्रकार अगर निरूह बस्ती है और उसमें भी शरीर ने गंदगी निकाल दी, जो मल है, जो दोष है वो निकाल दिए, और फिर उसके बाद जो मलों को निकाल जाने से जो उसके भी जो शरीर में जो स्रोतस हैं, जो स्रोत हैं, वो रिक्त हो जाते हैं, और फिर हम यदि विरेचन का प्रयोग किया जाता है तो उससे भी शरीर नष्ट हो जाता है। इसीलिए जो विरेचन है उसके नौ दिन बाद ही निरूह बस्ती, नौवें दिन ही निरूह बस्ती देने का विधान है। मतलब कि सात दिन तक व्यक्ति जो संसर्जन क्रम है वो करता है, मतलब बल प्राप्त करता है, फिर आठवें दिन उसे स्नेह या अनुवासन बस्ती दी जाती है, फिर नौवें दिन उसे निरूह बस्ती दी जाती है। अब देखते हैं कि अनुवासन बस्ती के गुण। हमने निरूह बस्ती के बारे में पढ़ा। निरूह से पहले जो अनुवासन होता है वो स्नेह का काम करता है। फिर उसके बाद हमने उसे निरूह व्यक्ति को निरूह बस्ती के बारे में पढ़ा। फिर निरूह बस्ती के बाद फिर अनुवासन देने का विधान है। तो ये जो अनुवासन जो दोबारा देते हैं इसको क्यों दिया जाता है, इसके क्या गुण हैं, इसके बारे में देखते हैं। तो निरूह के बाद अनुवासन का प्रयोग बल वर्ण को उत्पन्न करता है, वर्ण और बल को उत्पन्न करता है। यह वातजन्य वेदनाओं को शांत करता है। मतलब कि ठीक है, इसने वर्ण और बल को उत्पन्न किया, वातजन्य वेदनाओं को कैसे शांत किया देखते हैं। विशेषकर वातजन्य वेदनाओं को शांत करने के लिए तेल का ही प्रयोग उचित माना गया है। क्यों माना गया है? क्योंकि तेल अपने स्नेह गुण के कारण वायु की रुक्षता को शांत करता है, गुरु गुण के कारण वायु की लघुता को शांत करता है, उष्ण वीर्य होने के कारण वायु की शीतलता को नष्ट करता है और शीघ्र ही मन को प्रसन्न कर देता है। यह जठराग्नि को भी पुष्ट करता है। तो इसीलिए इसे अनुवासन बस्ती देने का विधान बताया गया, क्योंकि ये वातजन्य वेदनाओं को शांत करती है और बल जठराग्नि को भी पुष्ट करती है और बल वर्ण को भी उत्पन्न करती है। वात को शांत करने के लिए मतलब तेल का ही प्रयोग बताया गया है, पर दोष के अनुसार घृत, वसा, मज्जा का भी प्रयोग किया जा सकता है। पढ़ा भी है सर्पी वज्जम, हम लोग ने फर्स्ट ईयर में अष्टांग में पढ़ा भी है कि सर्पी मज्जा वसा तैलम स्नेह सुप्रवरमतम। परंतु जो वात है, वात को दूर करने के लिए जो तेल है वो सर्वश्रेष्ठ माना गया है, इसीलिए मतलब तेल के बारे में ही डिस्कस हुआ है। फिर इसके बाद देखते हैं बस्ती के सामान्य गुण। जिस व्यक्ति का शरीर जकड़ गया हो, संकुचित हो गया हो, पंगु, हड्डी टूट गई हो, शरीर में वेदना, वायु कुपित होकर शाखाओं में गमन करती हो, ऐसे व्यक्ति में विशेष रूप से बस्ती देनी चाहिए। मतलब जिन व्यक्तियों का शरीर जकड़ गया हो, संकुचित हो गया हो, पंगु हो गया हो, हड्डी टूट गई हो, शरीर में उसके वेदना होती हो अत्यधिक, वायु कुपित होकर शाखाओं में गमन करती हो, ऐसे व्यक्ति में विशेष रूप से बस्ती ही देनी चाहिए। बस्ती प्रयोग के योग्य रोग कौन कौन से रोगों में बस्ती का प्रयोग उचित माना गया है? जैसे उदर में आध्मान हो गया हो, मल में गांठ पड़ गई हो, उदर शूल हो, अरुचि हो, वात रोग से पीड़ित, गर्भ ग्रहण करने में असमर्थ स्त्री है कोई, जो ऐसी स्त्री स्त्री है जो इसको गर्भ ग्रहण नहीं हो रहा और वह वात रोग से पीड़ित है, क्षीणेंद्रिय तथा कृष्ण रोगानुसार बस्ती कैसे दी जाती है? तो जो भी रोग के गुण हैं या भी जो भी रोग के दोष हैं उसके विपरीत गुण वाली बस्ती का प्रयोग करना बताया गया है। जैसे कि उदाहरण अनुसार देखते हैं कि जैसे गर्मी में पीड़ित, गर्मी से में पीड़ित व्यक्तियों में शीतल द्रव्यों की द्वारा शीतल बस्ती दी जाती है, या फिर शीत से पीड़ित व्यक्ति में उष्ण बस्तियों का प्रयोग करना चाहिए। दोषों के विपरीत गुण वाले औषध द्रव्यों से बस्ती का निर्माण करना चाहिए और उसका प्रयोग करना चाहिए। इसी प्रकार मतलब कि गुणों और दोषों के विपरीत गुण वाली बस्ती का रोगानुसार प्रयोग करना चाहिए। अब फिर देखते हैं बृंहण बस्ती का निषेध, मतलब किन किन रोगों में ब्रह्मण बृंहण बस्ती का प्रयोग नहीं करना चाहिए। तो वे हैं कुष्ठ, प्रमेह, मेदस्वी पुरुषों में, विशोधन करने योग्य रोग में, शोधन करने योग्य पुरुष में, आरोचक में, तांद्रा में, श्लीपद में, श्लीपद मतलब फाइलेरियासिस, इन रोगों में बृंहण बस्ती का निषेध बताया गया है। निरूह बस्ती का निषेध कहाँ बताया गया है? क्षीण और उर्छत रोग में, राजक्षमा में, अत्यंत दुर्बल व्यक्ति में, मूर्छा में, वमन विरेचन करने के पश्चात। यहाँ पे वमन विरेचन करने के पश्चात ही मतलब निरूह और अनुवासन करते हैं, परंतु यहाँ इस लाइन से मतलब है कि तुरंत बात नहीं करना चाहिए, नौ दिन तक बाद ही जो बस्ती है वो देनी चाहिए। फिर देखते हैं बस्ती की प्रधानता। <coughs> बस्ती की प्रधानता, शरीर में कोई भी रोग जो होता है वो सामान्यतः वात दोष के कारण ही होता है। कोई भी रोग हो सामान्यतः वात दोष के कारण ही होता है और वात की चिकित्सा में बस्ती श्रेष्ठ मानी गई है। जो वात की चिकित्सा है उसमें बस्ती को सर्वश्रेष्ठ माना गया है, इसलिए चिकित्सा का आधा भाग ही बस्ती कहा गया है, इसीलिए यहाँ पे बस्ती की प्रधानता बताई गई है। अच्छा, ऐसा क्यों कहा गया है? तो देखते हैं कि जैसे शाखा, कोष्ठ, मर्म प्रदेश, शरीर के ऊर्ध्व भाग या सभी अंग प्रत्यंग में होने वाले कोई भी रोग होते हैं तो उन रोगों में वायु को छोड़कर अन्य कोई विमर्श दोष उनकी उत्पत्ति में कारण नहीं होता। मतलब कि कहीं ना कहीं वात के कारण ही, वात भी उसके जो कारण होते हैं, वात भी आता है। तो इसी प्रकार जैसे वायु हो गया, मल हो गया, मूत्र हो गया, पित्त हो गया, या कोई भी मलाशय में को विक्षेप करने वाला या संघात करने वाला बढ़ी हुई जो भी कारण होता है, ये वात के कारण ही होता है। तो इसको भी शांत करने के लिए, वायु को जो शांत करने के लिए, वात को शांत करने के लिए बस्ती को छोड़कर अन्य कोई औषधि नहीं है। इसलिए चिकित्सा का आधा भाग बस्ती को ही माना गया है। कई विद्वान ये भी कहते हैं कि बस्ती चिकित्सा सारे रोगों की चिकित्सा है, तो इसीलिए इस यहाँ पे बस्ती की प्रधानता बताई गई है।